Hello friends, reasoning and computer class में आपका स्वागत है। दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ स्टेट कोटा की जो cut off है, category cut off, seat allocation और हर कॉलेज में स्टेट कोटा का क्या रहा है, उसके साथ मॉपअप राउंड का क्या स्टेटस अपडेट है, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सभी बच्चों के लिए, सभी स्टेट्स के स्टूडेंट्स के लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो मैं सभी स्टूडेंट्स से रिक्वेस्ट करूँगा कि वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखिए क्योंकि इस वीडियो में आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट आपको मिलने वाली है फ्रेंड्स। उसके साथ फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगा कि अनअकैडमी आपके लिए लेके आया है, अनअकैडमी चैंपियंस लीग लेके आया है। सो दोस्तों अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं MHT CET की तो आपके लिए फ्री टेस्ट पेपर्स हैं वो आपके लिए लेके आया है। तो जो भी बच्चे आपके फ्रेंड्स दोस्त MHT CET की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए बेस्ट प्लान अनअकैडमी लेके आया। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो, आप ज्वाइन कर सकते हैं MHT CET champions league. आप फिजिक्स के लिए, केमिस्ट्री और मैथ्स के जो PCM के स्टूडेंट्स हैं वो PCM वाली लीग ज्वाइन कर सकते हैं, जो PCB बनने वाले बच्चे हैं वो PCB की लीग ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों ये फ्री ऑफ कॉस्ट और सबसे अच्छी चीज़ क्या है, ये 19 दिसंबर को ये एग्जाम होने वाला है। तो आपके पास काफ़ी टाइम है प्रिपरेशन करने का। आप MHT CET का चैंपियनशिप जो लीग है इसमें एनरोल करके आप फ्री ऑफ कॉस्ट टेस्ट दे सकते हो, या अनअकैडमी का ये इनिशिएटिव आपका स्कोर को बूस्ट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। सो फ्रेंड्स, जो अनअकैडमी की जो MHT CET की चैंपियंस लीग है वो 19 दिसंबर से स्टार्ट हो रही है और इसमें दोस्तों सबसे अच्छी चीज़ क्या आपको फ्री ऑफ कॉस्ट एनरोल करने का चांस मिलेगा, आपको लाइव अटैम्प्ट करने का चांस मिलेगा और आपको प्राइज़ जीतने का चांस मिलेगा। मतलब आप एक टेस्ट अटैम्प्ट करो उसके साथ आपको प्राइज़ भी मिलेगा। तो दोस्तों अगर आप PCB के स्टूडेंट्स हैं तो आप 9 से 10:30 बजे का टेस्ट दे सकते हो जिसमें टोटल 100 क्वेश्चन आएंगे और नो नेगेटिव मार्किंग होगी। उसी प्रकार दोस्तों आप PCM के स्टूडेंट्स हैं तो आप इस टेस्ट को दे सकते हो 11 से 12:30 बजे तक। फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स का ये पेपर होगा जिसमें टोटल 75 क्वेश्चन होंगे। उसके बाद दोस्तों ये फ्री ऑफ कॉस्ट है जिसमें आपको कोई पैसा नहीं देना है एनरोलमेंट के लिए और जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं दोस्त आप उनको इन्फॉर्म कर सकते हो। उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसको एनरोल करने के लिए क्लिक कर सकते हो। और गाइस आप यूज़ कर सकते हो रेफरल कोड RC2020 जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। आप इस रेफरल कोड को यूज़ करोगे तो आपको मिलेगा अमेजिंग अनलॉक करने का ऑप्शन। आपको जब एग्जाम में जाओगे तो आपको अटैम्प्ट करने के लिए आपको रेफरल कोड पूछेगा एनरोलमेंट के लिए। तो आपको करना क्या है, मेरा रेफरल कोड जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है RC2020, इसको यूज़ करना है और जैसे आप इस रेफरल कोड को यूज़ करोगे तो आप अनलॉक कर पाओगे और एग्जाम के लिए एनरोल कर पाओगे, वो भी दोस्तों फ्री ऑफ कॉस्ट, आपको इसके लिए कोई पैसा नहीं देना है। सो पहली अपडेट दोस्तों झारखंड स्टेट के लिए, तो जो भी बच्चे झारखंड स्टेट से हैं उनको बताना चाहूँगा कि झारखंड का जो स्टेट Quota Round 2 है उनका डेट है का ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिशन है नए कैंडिडेट के लिए 12 से 14 तारीख है। उसके बाद दोस्तों provisional state merit list second round की 15 तारीख को अनाउंस होने वाली है। अगर आपको कोई ऑब्जेक्शन है तो आप 16 तारीख को दे सकते हो। 17 तारीख को फाइनल Merit List जो बनेगी स्टेट कोटा की वो 17 तारीख को पब्लिश होगी। उसके बाद दोस्तों starting date of online registration 18 तारीख को होगा और last date of online registration choice filling आपका 19/12 को होगा। तो जो भी बच्चे झारखंड स्टेट कोटा से अप्लाई कर रहे हैं स्टेट Quota Round 2 के लिए, उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है। तो जो भी आपके फ्रेंड झारखंड स्टेट कोटा से अप्लाई कर रहे हैं आप उनको ये मैसेज फॉरवर्ड कर सकते हो।
अगली अपडेट दोस्तों महाराष्ट्र स्टेट्स के लिए, तो जो भी बच्चे स्टेट कोटा में महाराष्ट्र से अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए अपडेट है कि महाराष्ट्र ने State Quota Round 2 का cut off रिलीज़ कर दिया है। उसके साथ साथ उस पूरी फाइनल जो Merit List है वो अनाउंस कर दिया है। उसके साथ साथ दोस्तों उन्होंने बताया कि जितने भी बच्चों को State Quota Round 2 में अलोकेशन हुआ है उनको 18/12/2020 से पहले पहले कॉलेज को ज्वाइन करना है। और इसमें cut off भी काफ़ी नीचे गई है फ्रेंड्स। मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पे जिन बच्चों की 25,000 26,000 तक रैंक थी उनको बड़े आराम से गवर्नमेंट कॉलेज मिला है। आप देख सकते हो दोस्तों बच्चों की जिनकी 27,165 के आसपास रैंक है उन बच्चों को अगर हम यहाँ पे देखना चाहें कि जिन बच्चों की 27,165 रैंक है उनको EWS और OBC category में जो गवर्नमेंट कॉलेज है अकोला का और STRMC जो कॉलेज है वो अलॉटमेंट हुआ है। तो काफ़ी नीचे cut off हुई है महाराष्ट्र में State Quota Round 2 की, जो कि पहले एक्सपेक्टेड था। अगर इस cut off का हम दूसरे स्टेट से कंपेयर करें, जैसे कि अगर हम राजस्थान से कंपेयर करें तो वहाँ पे बच्चों की cut off के कंपेरिजन में महाराष्ट्र में 28-30 हज़ार रैंक पर भी बड़े बच्चों को बड़े आराम से गवर्नमेंट कॉलेज का लोकेशन हुआ है। तो ये बहुत अच्छी खबर है महाराष्ट्र के स्टूडेंट्स के लिए फ्रेंड्स। अगली अपडेट है दोस्तों राजस्थान के स्टूडेंट्स के लिए। तो राजस्थान ने अपना क्या किया, बेसिकली जो टेंटेटिव वैकेंट सीट मैट्रिक्स है राउंड 2 का अभी तक का जो है वो फाइनली दोबारा से रिलीज़ किया। आप सब देख सकते हो कि आप GMC जो कोटा उसमें 4 सीटें वैकेंट है अभी भी। उसी प्रकार तो JLNMC Ajmer में 7 सीटें वैकेंट है। उसके बाद दोस्तों RNCMC college में अभी 4 सीटें वैकेंट है। तो टोटल सीट मैट्रिक्स किस कॉलेज में कितनी सीटें हैं, चाहे वो गवर्नमेंट एडेड कॉलेज हो, तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ तक के जो सारे कॉलेज है गवर्नमेंट सीट्स के कॉलेज है और ये जनरल सीट के कॉलेज है फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद जो नीचे के कॉलेज हैं वो आपको NRI Kota के बताए हैं, जितने भी सीट्स हैं कितनी सीटें वैकेंट है, और बीच के जो कॉलेज है वो मैनेजमेंट कोटा के है। तो ये कंप्लीट डॉक्यूमेंट मैं अपने Telegram channel NEET exam news पे शेयर कर दूंगा और वहाँ पे आप इसको देख सकते हैं। तो टोटल दोस्तों अगर हमें देखा जाए तो राजस्थान में लगभग 1170 सीटें टोटल बची वैकेंट हैं। तो जो भी बच्चे राजस्थान से है उसमें NRI, management और गवर्नमेंट सीट्स मिला के टोटल 1170 MBBS की सीटें अभी State Quota Round 2 के लिए वैकेंट है फ्रेंड्स। उसके साथ फ्रेंड्स अगर आप महाराष्ट्र के अलावा अगर आप हरियाणा से बिलोंग करते हैं तो हरियाणा भी अपना पूरा टेंटेटिव सीट मैट्रिक्स रिलीज़ कर दिया MBBS के लिए। आप यहाँ पे देख सकते हो कि टोटल अगर हम देखें तो टोटल 43 सीट्स वैकेंट है हरियाणा में, और ये कंप्लीट हर कॉलेज का जितना सीट मैट्रिक्स है यहाँ पे उन्होंने बता दिया है कि NRI Kota में कितना है, BCA category में कितनी सीट है, BCB category में कितनी है, SC में कितनी है, रोहतक के कॉलेज में कितनी सीटें बची हुई है, SGT college में कितनी सीटें बची हुई है, ESIC medical college में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे 17 सीटें ओपन कैटेगरी की बची हुई है। और ये कंप्लीट सीट मैट्रिक्स दोस्तों हरियाणा में रिलीज़ करते हैं, तो जो भी बच्चे हरियाणा स्टेट से हैं वो कंप्लीट इस सीट मैट्रिक्स को चेक कर सकते हैं फ्रेंड्स। उसके अलावा दोस्तों जो MCC का मॉपअप राउंड का जो बच्चे वेट कर रहे हैं और वो देखना चाहते हैं कि सीट मैट्रिक्स किस कॉलेज में कितना है, तो MCC अपना फाइनल जो मॉपअप राउंड में सीट अलॉटमेंट में वैकेंट सीट्स वो बता दी है।
अगर हम अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की बात करें तो इसमें AMU internal है, इसमें सभी के लिए वैकेंसी है। वहाँ पे BDS की जनरल में 2 सीटें खाली हैं फ्रेंड्स। उसी प्रकार दोस्तों अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी AMU internal में जब जनरल PWD की 1 सीट खाली है। अगर हम यहाँ पे सिर्फ MBBS की सीट्स की बात करें दोस्तों, BDS की काफ़ी आपको वैकेंट सीट मिलेंगी। तो आप देख सकते हो जो पांडिचेरी का कॉलेज है उसमें जनरल की MBBS की 15 सीटें खाली है, जो मैनेजमेंट और पेड कोटा के अंदर आती हैं। तो जितनी भी सीटें यहाँ पे आपको दिख रही है ये सारी मैनेजमेंट और पेड कोटा के अंदर जनरल की सीटें वैकेंट है। उसके अलावा दोस्तों अगर हम दूसरे कोटे की बात करें, जैसे कि अगर हम बात करें DU internal या NRI Kota का, जब मुस्लिम माइनॉरिटी की बात करें तो आप देख सकते हो कि इन मुस्लिम माइनॉरिटी की जो एक कॉलेज है इनमें सीटें बची हुई है। उसके अलावा दोस्तों डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ की बात करें और अगर हम दूसरा DU internal का देखें तो आप DU internal का देख सकते हो कि अभी भी वर्धमान महावीर कॉलेज में MBBS में ST की एक सीट बची हुई है। उसी प्रकार दोस्तों अगर हम बात करें तो लेडी हार्डिंग जो दिल्ली का DU internal का कोटा है उसमें जनरल की अभी भी एक सीट वैकेंट है। लेडी हार्डिंग में OBC की 2 सीटें बची हुई है। University college of medical science UMC में OBC की एक सीट बची हुई है फ्रेंड्स। उसके बाद ESIC dental college की बात करें तो वहाँ पे BDS की दोस्तों 17 सीटें बची हुई है। अगर हम MBBS के बारे में यहाँ पे देखिए दोस्तों तो MBBS में आपको जो एम्स है उसका भी आपको मैं आपको दिखाने को मिलूंगा कि एम्स में भी काफ़ी सीटें अभी वैकेंट है। आप देख सकते हो एम्स गुवाहाटी में MBBS में जनरल की 7 सीटें बची हुई है, एम्स जम्मू में 8 सीटें बची हुई है, एम्स राजकोट में 6 सीटें बची हुई हैं, एम्स भुवनेश्वर में MBBS general की 3 सीटें बची हुई है, एम्स भोपाल में अगर हम देखें जनरल PWD की 2 सीटें बची हुई है, गुवाहाटी में OBC की 9 सीटें बची हुई है। तो जो भी बच्चे एम्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं मॉपअप राउंड में काफ़ी अच्छा चांस है, क्योंकि एम्स में अभी भी एम्स की जो ओपन सीटें हैं वो काफ़ी बची हुई है। तो बच्चों ने क्या किया, बेसिकली स्टेट कॉलेज को प्रायोरिटी दिया क्योंकि काफ़ी एम्स नए खुले हैं। तो जिन बच्चों को अलोकेशन नहीं मिल सकता वो नए एम्स में जाके अप्लाई कर सकते हैं और मॉपअप राउंड में एक एम्स के कॉलेज में एडमिशन ले सकता है जहाँ पे वो अपने MBBS complete कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी अभी तक की अपडेट जो मैंने आपके साथ शेयर की। मिलता हूँ एक नई वीडियो में। और दोस्तों जो भी डॉक्यूमेंट मैंने यहाँ पे दिखाया है मैं आपको Telegram channel NEET exam news पे शेयर करता हूँ, वहाँ से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you दोस्तों, all the best for your counselling.